आज मैं हेल्दी और टेस्टी ओट्स जिला बनाने जा रही हूं इसमें हम बहुत सारा सब्जिया टालेंगे और एकदम हेल्दी है और कम तेल में बनाएंगे नमस्कार भूमिज कीचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने अभी तक सब्स्राइब ने किया है तो सब्स्राइब करके बेल आइकन दबाएं तो यहां पर मैं ले रही हूं एक कप ओड्स इसको मैं चतनी जार में ग्राइंड कर रही हूं तो एकदम फाइन पाउड करेंगे अधा से थोड़ा सा ज्यादा मिने डाल दी है तो अच्छे से इसको मिला लेंगे अभी घोल थोड़ा सा पतला लग रहा है इसको हम रेष्ट करने के लिए रखेंगे 10-15 मिनिट के लिए इतने में जो घोल जो है पानी इसमें आपजर्ब हो जाएगा और थोड़ा डालेंगे गाजर को मैंने ले ली है एक गाजर इसमें करके डाल दी है अभी इसमें आधा सीमला मिर्च को बारेक टुकडों में काटके डाल दी है इसमें अभी हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च एक कटी हुई और थोड़ा सा धन्या पत्ता अभी हम इसमें बारेक टुकडो में कट हुए प्यास दालेगे आधा प्यास को मैंने बारिक टुक्रों में काट लिए थी इसको हम दालेगे तो इतना सभजयां काफी है को आगर आप इसमें चाहे तो दूसरे सभज बग आउ सकते हैं स्ता सटमिसाहरी में इसमें नमक डा लें और आधा चमस जितना हल्दी पाउडर डालेंगे बहुत ज्यादा हल्दी ना डाले अधा चमस से थोड़ा सा कम लीजिए इन सबी को अच्छे से मिक्स कर लीगे आप चाहे तो इसमें दही डाल सकते हैं एक से दो चमस थोड़ा सा खटा टेस्ट के लिए लेकित मैं बिना दही की बना रही हूं घोल थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था तो जो पानी बचा था इसमें से थोड़ा समय पानी डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर ली है बेटर अभी तयार है चिला बनाने के लिए अभी एक फ्राइंग पैन को मैंने गरम करने के लिए रख दी थी अभी इसमें हम एक चमच जितना तेल को फेलाएंगे और एक से दो बड़े चमच बेटर को इस तरह से फेलाएंगे इसको आप बहुत जादा पतला ना रखें क्योंकि पतला रखेंगे तो यह पलटते समय हम में मुश्किल होगा जल्दी पलटेगा नहीं और पलेटने की जल्दी बिल्कुल भी ना करें इसको आराम से पकने दीजिए मीडियम फ्लेम में एक से दो मिलिट तक उसके बाद ही इसको पलटें बरना यह तुटने का चांसे रहता है क्योंकि ओट्स है तो दोनों तरब से दोनों तरब से इस तरह से दबाते हुए अच्छ़ से से क्लिए क्यूंकि सबजेनउं भी है तो इशावी उपर से तोड़ अंसा तेल र sortie प्रूम और इस तरह से अधस्य दबाते होब अच्छ़ से से शेक लिए एकदम हेल्दी नास्ता होता है इसको आप वेट लॉस के लिए या फिर डियाविटिक स्पेसेट के लिए भी इसको बना सकते हैं टामाटर चटनी के साथ या फिर कोई भी चटनी के जाब परोसे और बना कर देखें और मुझे कोमेंट में लेखेंगी कैसा बना है